नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे आलू और ब्रेड से बहुत ही बढ़िया शानदार नाश्ता, जो कि ब्रेकफास्ट में भी आप ले सकते हैं, tea time snacks के रूप में भी ले सकते हैं। और इसे खाने से पेट भी भरेगा और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब होता है, जो कि आप सॉस चटनी के साथ खाइए। और बनाना तो बहुत आसान है। तो सबसे पहले गैस पे कढ़ाई लेंगे, दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा जब हमारा पक जाए तब इसमें हम डालेंगे चार हरी मिर्च है बारीक कटा हुआ, साथ में एक प्याज है बड़ा साइज़ का, उसे भी हम बारीक कट कर लेंगे और डाल के तेल में इसे हमें फ्राई करना है। और इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता भी ले लेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। तो थोड़ा सा पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाएंगे इसको। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा धनिया पाउडर है ये, और लाल मिर्च पाउडर लेंगे हम आधा छोटा चम्मच। सभी मसालों को हम इसी प्याज के साथ भुनेंगे और कम से कम तीस सेकंड के लिए, ज़्यादा नहीं हमें पकाना है। और यहाँ हम पांच उबला हुआ आलू है मीडियम साइज़ का, उसे हम उबाल के क्रश करके इसमें मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा आलू का मसाला होगा। अब स्वाद अनुसार हम डालेंगे इसमें नमक और आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। अगर आमचूर पाउडर नहीं है तो यहाँ पे आप आधा नींबू का रस ज़रूर डालिएगा। तो आलू का जो मीठापन है ना, उसको बैलेंस करने के लिए इसमें कुछ खट्टा चीज़ ज़रूर डालना है, जैसे आमचूर पाउडर डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे। और सब चीज़ मिलाने के बाद हम एक से दो मिनट अच्छी तरह आलू को मसाला जो है उसे अच्छी तरह भून लेंगे, जिससे हमारे आलू में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाए। इसमें तीखापन भी है, खट्टा भी है, तो यानी बहुत ही स्वादिष्ट हमारा जो है आलू का मसाला बन करके तैयार होगा। गैस को बंद कर देंगे, इसे ठंडा होने देंगे। तब तक क्या करेंगे, ब्रेड के कुछ स्लाइस को लेंगे हम और ब्रेड के स्लाइस के एजेस को हम कट कर लेंगे। तो कट करने के लिए यहाँ पे ये धारी वाला जो होता है ना, वो चाकू लेंगे, प्लेन से थोड़ा दिक्कत होगा।
तो इससे है ना बहुत ही आराम से कट जाएगा हमारा। तो जितना भी बनाना है उतने पीस के ब्रेड के एजेस को कट कर लेंगे और बिल्कुल इस तरह से हम ब्रेड को तैयार कर लेंगे। यहाँ हमारा मसाला भी ठंडा हो गया तो इसके ऊपर थोड़ा सा हम गाजर को कद्दूकस करके डाल देंगे। इससे इसमें थोड़ा सा क्रंच आएगा, टेस्ट आएगा। तो इस तरह से ये हमारा आलू का मसाला तैयार है। अब इसका हमें छोटा छोटा बॉल्स बना लेना है। आपका ब्रेड का जो भी स्लाइस का जो साइज़ है उस अनुसार आप इसका आलू के मसाले का बॉल्स बना के पहले से तैयार कर लीजिए। इससे क्या होगा, हमारा हाथ गंदा नहीं होगा बनाते वक्त। इसके बाद एक बड़े बोल में हम पानी ले लेंगे और ब्रेड के स्लाइस को डीप करना है हमें और दोनों हाथों के बीच में इसको हम दबा लेंगे, यानी जो भी एक्स्ट्रा पानी है सब निकल आना चाहिए। और हमारा ब्रेड सॉफ्ट हो गया, इसके बीच में आलू का एक बॉल्स डालेंगे और चारों तरफ से इसको मोड़ते हुए, इसे दबाते हुए इसको हम बंद कर लेंगे और अच्छी तरह से इसे दबाते हुए इसे हमें गोल सा बना लेना है। तो इसी तरह से हम सारे बॉल्स बना लेंगे। तो एक दूसरा भी है तो उसे भी हम इसी तरह से प्रेस कर लेंगे पानी के अंदर और इसके बाद इसको बॉल्स को डाल के चारों तरफ से कवर कर लेना है हमें। तो ये अभी हमारा ब्रेड जो है ना स्लाइस सॉफ्ट है तो ये बहुत अच्छी तरह से हो जाएगा। थोड़ा बहुत अगर बच भी गया तो वो भी हमारा जो है ना ब्रेड के ब्रेड क्रम्स के साथ ही वो भी छिप जाएगा। तो इस तरह से हमारा तैयार हो गया है और इसके एजेस को हम क्या कर लेंगे, क्रम्स बना लेंगे। तो इसमें जो ब्रेड का ऊपर और नीचे वाला है ना भाग, उसको भी हम छोटा पीस करके ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। अब इसके ऊपर हम सफ़ेद तिल एक चम्मच डाल देंगे। तो इससे क्या होगा कि तिल से है कि एक तो कलर भी अच्छा आएगा देखने में सुंदर, और साथ में तिल का बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा, क्रंच आएगा। तो देखिए दोनों में क्या डिफरेंस है। आप चाहिए तो इसको एक मैदे के स्लरी में भी डिप करने के बाद भी आप इसको कोट कर सकते हैं। मैं तो ऐसे ही बना ले रही हूँ। अभी हमारा जो ब्रेड स्लाइस है ना वो गीला है तो इसमें आराम से चिपक गया है, तो अच्छी तरह कोटेड हो गया है, तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे भी आप बना सकते हो।
तो इस तरह से ये हमारा जो है ना ब्रेड के बॉल्स बन करके तैयार हैं। तो अब इसे हमें फ्राई करना है। तो कढ़ाई में हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे और उसे अच्छी तरह गर्म होने देंगे। ठंडा में डालेंगे तो ये हमारा बहुत ही तेल पिएगा और क्रंची भी नहीं बनेगा। तो हाई फ्लेम में इसे हमें फ्राई करना है। तो एक बार में हम चार डालेंगे और उसे कुछ सेकंड के बाद जब एक साइड थोड़ा पक जाएगा तब इसे हम पलट लेंगे। क्योंकि फ्लेम हमारा हाई है तो ज़्यादा लाल हो जाएगा, तो इसे हमें ध्यान देना है। तो इसे हमें पलटते रहना है चारों साइड से ताकि हमारा जो रंगत हो वो इक्वल हो। जो भी गोल्डन कलर है ना, चारों साइड एक समान होगा तो अच्छा लगेगा। तो इस तरह से पलटते हुए हम इसका कलर थोड़ा सा और डार्क करेंगे हम। तो देखिए ये कलर आ गया है, बस इसी तरह का कलर हमें लाना है। और ये बहुत ही झटपट हमारा तैयार हो जाता है। फिर इसे हम बाहर निकाल लेंगे और वापस इसी तेल में एक और बैच डालेंगे हम। तो इसे भी हम इसी तरह से ऊपर से भी थोड़ा गरम गरम तेल डालेंगे, जिससे ऊपर वाला भाग भी थोड़ा पक जाए और आपस में चिपके नहीं। और फिर इसे हम पलट देंगे। बाहर से ही हमें क्रिस्पी बनाना, अंदर का तो आलू हमारा ऑलरेडी पका हुआ है और तैयार है। तो इसे हम निकाल लेंगे और इस तरह से देखिए आलू और ब्रेड से बहुत ही बढ़िया हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो सफ़ेद तिल डालने से देखिए इसकी खूबसूरती कितना बढ़ गई है और इसकी आवाज़ आप सुन सकते हैं। तो सबसे पहला बॉल है तो देखिए इसमें ज़्यादा तिल चिपक गया है। तो इस तरह से हम तैयार हो गया तो इसे प्लेटिंग करेंगे। टोमेटो केचप के साथ इसको हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए झटपट हमारा जो है ना नाश्ता बन के तैयार हो गया है, जो कि घर पे रखे हुए आलू और ब्रेड से बन के तैयार हो गया है। तो आप इसे चटनी सॉस के साथ या चाय के साथ इसका मज़ा लीजिए, एंजॉय कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ।
तो ये बहुत ही क्रिस्पी, बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट है ये हमारा। और बहुत ही मज़ेदार आलू का जो मसाला है हमारा तैयार हुआ है। तो इस तरह से ये हमारा एक Recipe बहुत ही अच्छी तरह से कंप्लीट है। तो आज की Recipe आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को फुल वॉच करें दोस्तों। धन्यवाद।